पटियाला दी केंदरी जेल विच पिछले लम्मे समय तो बांध बलवन सिंग राजवाराने लंगी 5 दिसंबर तो शुरू की ती पुखरताल आज शुक्रवारनों खतम कर दिती है आज शी अकाल तख़त साहिब दे जत्यदार ग्यानी रगबेर सिंग, तख़शी केजगर साहिब दे जत्यदार ग्यानी सुल्तान सिंग आते श्रोमनी गुद्वरा प्रबंद कमेटी दे परदान एडवोकेट हर जिंदर सिंग तामी ने बलवन सिंग राजवाराना नल पट ख़तम करवान ली शोमनी कमेटी वलो लगातार कोशियां कीतियां जारियां सान्थ प्रबंद सिंग ने आखिया कि ओहो होन होर उडीक नहीं कर सक दे ते जल्दी तो जल्दी उन्हादे केज दा फैसला करवाया जावे राजवाना ने साफ शब्दां विच आखिया कि जेक प्रबंद सिंग नहीं देनी ता मेरी सजा नू उमर कैद विच तबदील कीता जावे त्या आनरहे कि सापका मुख मंतरी ब्यान सिंग कतल मामले वेच बलबंद सिंग राजवाना पिछले 12 साल ला तो पट्याला दी केंदरी जेल विच बांधान शोमनी गुदरा दे कमिटी वलो केंद सरकार नू उना दी सजा मुआफिली रहम दी अपील पाएगी सी प्रंतो केंद सरकार वलो इसते कोई फैसला नहीं लिया गया जिस्तो नराज बलबंद सिंग राजवाना लंगी 5 दिसंबर तो पुखर तालते सान जेदा नो दोजार सात बेच फांसी दी सजा होई सी और उना दी फांसी दी सजा जेडिया ओ कनफैशन दे भिहावते होई सी बाकी जेड़े वो चे ट्राइली से गे उना ने बकील कीते सी इना ने कनफैशन कीता सी कनफैशन कारणतों बाद फिर इना ने कोई एपालेंट कोड़ दे पेच अपील बनी पाई और रोत्तों बाद 2012 दे पेच फिलेंगा डेथ संग्टेंस तहत डेथ ब्रांट ओ एकजी कूट होन ले आया ओस बेले शिरी ये कालताक साब बलों ते मोकेदी सरकार ने ओ जतन किते खाल सा पांथनु एक काल देती के इना दी जेडी अपने डेश संग्टेंसिया उनु माफ किता जाबे पंजाब दी पगवंतमान सरकार 10 दसंबर तो पंजाब वास्यानु एक वड़ी सहूलत मोहिया करवान जारी है पंजाब वस्यानु लगपक तरताली तरादिया सरकारी सेवामा दा फायदा कार बैठ्यानु एक फोन ते ही मिल सकेगा मान सरकार वलो इस संबन दी फोन नंबर जारी कर दिता गया है अते 1076 दे कॉल कर दिया ही इस सहूलत दा फायदा लोक उठा सकर गे पंजाब दी आमाद में पांटी दी सरकार तो आड़े द्वारा स्कीम दे तहत तरताली सहूलता विस सब तो एहम इंकम जनम अते मौत दा प्रमान पत्तर जाती अते पैंशन प्रमान पत्तर बिजली बिला दा पुगतान आदी सहूलता शामिल हान मुख मंत्री पगवंत मान ने किहा कि जेकर किसे भी व्यक्तिनू इना सहूलता विचो किसे दा लाब लेन है तर सरकार वोलो जारी कीते गे फोन नमबर ते कॉल करो जिस्तो बा सरकारी करमचारी उना दी सहूलत अनुसार एक टाइम देंगे ते उस समय अनुसार सरकारी करमचारी काम करन देली तो आड़े कार पहुंचनगे अते तो आड़ा काम करनगे सरकारी करमचारी वोलो दिते गे समय दा एक मैसेज रजिस्टर नमबर ते आएगा इस दुरान जेकर कोई भी तो अडिकोलो पैसे जग किसे होड़ चीज दी डिमांड करे ता तुरंथ इस दी शिकायत करो अते संबंदित व्यक्ति खिलाब सक्त कारवाई कीती जावेगी लोगसबा तो कड़नली सदन विच वोटिंग शुरू हुई जदकी वोटिंग शुरू हुन दिया विरोधे तेर सदन तो वौक आउट कर गई वोटिंग तो बात लोगसबा दी स्पीकर ने महुआ मुईत्रा दे खिलाब मेंबर्शिप रादिकंदा मता पास कर रिता लोगसबा दी मेंबर्शिप राद कीते जानतो बात महुआ मुईत्रा ने किया कि एथिक्स कमेटी ने मैंनों चुकांदली बढाई अपनी रिपोर्ट विच हर नियम नों तोड़ रिता है उद्र कॉंगस पार्टी दे संसद मेंबर मनिश्प दिवारी ने किया कि एथिक्स कमेटी कोल किसे नों सजार देन दा अधिकार नहीं है उन्हाने पाशपाते विप जारी करके मैंबरा नों महुआ मोहित्रा खिलाब फैसला लेनली मजबूर करेंदा दोश भी लगाया इसतो पहला चर्चादरान कॉंगस ने इतराज प्रगटाया कि रिपोर्ट सदन विच पेश करन मगरो ही इसते चर्चा करवाई जारी है पंजाब तो आमादमी पार्टी दे रासबा मेंबर संधी पाथक ने प्रशन काल दुरान संसद विच प्राली साडन दे मुद्देनू चुकिया उन्हा केंद सरकार नू सुबा सरकार दा सहयोग करके इस दा हल कड़न दी गाला खिये पाथक ने किया कि प्राली साडन ली किसाना नू कसूर बार दस्र जान दै परन्तु प्राली साडना किसाना दी मजबूरी बान चुकिया उना किया कि वित्ती सहायता दी मदत नाल इसनों रोक्या जा सकता है जिस दिली पंजाब अते किंदर सरकार नों मिल के काम करना हुएगा पार्ठक ने अग्ये दस्या कि पंजाब सरकार किसाना नों प्राली ना साडन दिली हजार रुपे प्रती एकड देना चौंदी है जेकर केंदसर कार 1500 पे प्रती एकर देन ली राजी हो जावे ता किसाना दी 99 वाली समस्यादा अल हो सकते क्योंके जदो किसाना नूAN 25 पे प्रती एकर मिल जानगे ता 44.65 धी समस्यादा अंत हो सकते इस तो इलावा संदी पाठक ने किहा कि किसाना नो चोने दी फसलती, MSP मिल दा है जो होरना फसला ना लो काफी ज्यादा है ज़कर किसाना नो होरना फसला ते भी चोने दे बराबर MSP दिता जावे तक किसान अपने आप चोनना बीजना चढ़ की होर फसला बीजनली त्यार हो जानगे अते पराली साडन वाले मुद्धे तो काफी हर तक निजात मिल सकती है पराली को ना जलाने के लिए जो कॉंपनसेशन देनी बहुत जरूरी है यही एक ऐसा तरीक है जिससे आप रोक सकते हैं पंजाब सरकार ने यह ओफर दिया है कि प्रती एकड़ पराली ना जलाने के लिए एक हजार रुपै कॉंपनसेशन पंजाब सरकार की तरब से और केंद केंदर सरकार से मांगा है कि 1500 रुपए अगर केंदर सरकार भी उस पर एड़ान कर दे तो ये पर्याफ्त राशी होगी और ये बहुत अच्छा प्रयास होगा रिजर्व बैंक ओफ इंडिया ने लगातार पंजबीवार नीतिगत रैपो दर नूँ 65-5% सरी ते बरकरार रख्या गया पार्थिक विकास दर दा अनुमान 65-5% सरी तो वदा के 17 सदी काड़िता गया जदकी परचून महंगाई दर दा अनुमान 55-4% सरी ते बरकरार रख्या गया रैपो दर नूँ 65-5% सरी ते बरकरार रख्या दा मतलब है कि कर वाहन समेत वाक्वा कर जया दिया महीनावार किष्टा विच कोई बदला नहीं होवेगा मुद्धा नेती कमेटी दी तिन दिन चली मेटिंग विच लेगे फैसले संबंदी जान काई दिन दे हुए आर्बियेदिक गवर्नर शक्तिकान दास ने किहा कि MSP दे सारे 6 मेंब्रा ने हालात ते विचार करन तो बाद सरफ समतिनाल रैपोदर नूँ 6.5 पिस अधे बरकरार रखन दा फैसला कीता है इस दिनाल ही MSP ने उदारवादी रुखनू वापस लेन दे आपने स्टैंट दे कायम रहन दा फैसला कीता है शक्तिकान दास ने किहा कि आलमी चिनोत यदे बावजूत देश दी अर्थ विवस्था मजबूत बनी हुए अतिस साधी नी मजबूत है उना क्या कि GST कलेक्शन खरीरदारी प्रबंदक सूच कांक वरगे महत्तवपुन आंकडे मजबूत बने हुए हान इस सबनों 93 राख दे हुए मजूदा वित्ती साल विच GDP विकास दर 7% सदी रहन दा अनुमान है आर्बिय ने पहला दोहजात ते चौब विच विकास दर 6.5% सदी रहन दा अनुमान लगाया सी आते मौजूदा वित्ती साल विच परचून महंगाई दर नू 5.4% सदी ते बरकदार रख्या गया है स्यासर दे बाबा बोहर कहे जानवाले साबका मुख मंतरी स्वर्गिय प्रकास सिंग बादल दा आज जनम दिन शोमण अकाली दल्दे परदान सुखबीर सिंग बादल ने अपने पिता स्वर्गिय प्रकास सिंग बादल दे जनम दिन मौके पावख खुंदया किया कि मेरे लिए है अक्या तकलिव दे पालान क्योंकि मेरी जन्दिगे बिच पहली वार है जोदो प्रकास सिंग बादल जनम दिन मौके साथे दर्म्यान मौजूद नहीं। जनम दिन मौके साथे दर्म्यान मौजूद नहीं। जनम दिन मौके साथे दर्म्यान मौके साथे दर्म्यान मौजूद नहीं। जनम दिन मौके साथे दर्म्यान मौके साथे दर्म्यान मौजूद नहीं। सगो एही देखना हुंद है कि पांक साला अंदर सुब्बे दे लोकां दा जीवन पदर किनना कूच चाहुए है। सुब्बे अंदर किनने लोकां नू रोजगार मिलया ते किनने लोकां देख करा दी आर्थिक सिती बदलिये। इस तो पहला मुख मंत्री पगवन्तमाने गुर्गोबिन सिंग मेडिकल कॉलिज हस्पताल विच बने। क्रोडार पे दे MCH बलाक आते फ्रीद कोट शेयर विच 2016 विच्छाए जा रहे सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट दा उद गाटन वी कीता। श्रोमणी अकाली दाल दे बठेंडा लोकसबा हलकी तो संसद मेंबर हर सिम्रत को और बादल ने पंजाब दी पगवन्तमान सरकार नों केरद्या स्यास्ति निशान ना साथ दे। उन्हा क्या कि नैशनल क्राइम रिकॉर्ड बियरो अनुसा सूबे चो लापता हुए व्यक्तियां विचो असी पिसदी महिलावा हन ते एहे आंकडा बहुती ज्यादा हैरान करण वाले हन। सिम्रत को और बादल ने अग्ये किया कि एहे किन्नी हराने दी गाले है कि आम आदमी पार्ट दी पंजाब सरकार ने इस रिपोर्ट दे अपनी कोई प्रतिकिरिया नहीं देती ते ना ही मनुखी तसक्री पिछे दे कार्णा दा पता लगान ली जांच करवाई है। उन्हा पंजाब सरकार को लो मांग केती है कि इस मामले दी जांच करण दे ली त्रंथ कमिशन दा गठन कीता जाना चीद है। जाब विच गुम्शुद की दे मामले विच वाद्दा हैरान करण वाला है।